देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दिनों भावुक होकर कहा था, 2014 में मुझे लगा था कि मां गंगा ने मुझे बुलाया है, लेकिन अब मैं ये कह सकता हूं कि मां गंगा ने सिर्फ बुलाया नहीं, मुझे गोद ले लिया है। देश की सबसे हाई प्रोफाइल सीट वाराणसी, जहां से देश के प्रधानमंत्री खुद चुनाव लड़ते हैं, वहां अगले 48 घंटे क्या-क्या होने जा रहा है वो हम आपको पूरा प्लान बताएंगे। देश के प्रधानमंत्री को देखने के लिए लोग अलग-अलग जगहों से भी पहुंच रहे हैं, उनके रोडशो में भव्यता हमें खूब देखने को मिलती है। लेकिन बात जब Kashi की हो, Kashi विश्वनाथ की हो, काल भैरव की हो, तो भव्यता वहां की और भी ज्यादा बढ़ जाती है। गंगा के किनारे की तस्वीरें हमने कई बार देश के प्रधानमंत्री की देखी है, चाहे वो चुनावी माहौल में हो, 2014 का चुनाव हो, 2019 का हो या 2024 का, या अन्य कार्यक्रमों के दौरान जो पीएम, अ, वाराणसी पहुंचते रहे हैं तो उसकी भव्यता देखते ही बनती है। लेकिन इस बार क्या-क्या होने जा रहे हैं, 48 घंटे में क्या-क्या होगा, ये मैं इस वक्त आपको बताने जा रही हूं। सबसे पहले कल पीएम का वो रोडशो जिसमें, अ, हजारों की तादाद में कार्यकर्ता पहुंचेंगे, आसपास के लोग होंगे, फूलों की बारिश होगी और इसके अलावा सुबह पहले काल भैरव की पूजा अर्चना पीएम मोदी करेंगे और उसके बाद जनता का आशीर्वाद लेने की कोशिश और अगले दिन अगले दिन नामांकन की प्रक्रिया की जाएगी और नामांकन के दौरान एनडीए के तमाम प्रमुख चेहरे, बड़े-बड़े कद्दावर नेता यहाँ पे मौजूद रहेंगे। और अब मैं सुरक्षा कर्मियों की बात करूंगी। सुरक्षा कर्मियों की पहरेदारी और निगरानी इसलिए रहनी है क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री खुद पहुंच रहे हैं नामांकन दाखिल करने, तो ऐसे आचार संहिता लागू होने के बाद नियम बहुत कड़े हो जाते हैं। लेकिन जब भारत के प्रधानमंत्री नामांकन दाखिल करने वाले हों या Kashi में रोडशो करने वाले हों, जहां अमूमन आम दिनों में भी लाखों की तादाद होती है, वहां को लेकर सुरक्षा कर्मियों ने चप्पे चप्पे पर, अ, पुलिस की तैनाती कर रखी है। आसपास से, अ, भी पुलिसकर्मियों को बुलाया जा रहा है। इसके अलावा सीसीटीवी फुटेज जगह जगह पे ड्रोन से निगरानी रखी जाएगी। और एनडीए की अगर मैं बात करूं, बीजेपी की खासकर बात करूं, तो इस रोडशो को बहुत भव्य बनाने की तैयारी की गई है जो कल शाम में होनी है। इसके अलावा नामांकन के दौरान कद्दावर चेहरे इसलिए मौजूद रहेंगे क्योंकि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, अ, नामांकन की ये सभा या नामांकन का ये रोडशो बहुत भव्य करने की प्लानिंग है। तो अगले 48 घंटे आप Kashi पे नजर इसलिए बनाए रखिए क्योंकि Kashi का रंग फिर से बदलने वाला है। जब भी Kashi पहुंचते हैं देश के प्रधानमंत्री तो माहौल बहुत अलग होता है और इस बार भी वही होने जा रहा है। और जैसा कि मैं पहले बता रही हूँ कि देश की एक लौती सीट है जिसको लेकर बीजेपी हमेशा आश्वस्त रहती है कि जहां से पीएम मोदी खुद चुनाव लड़ते हों वहां किस बात की चुनौती। देश की ज्यादातर सीटों की स्थिति यही रहती है बीजेपी के अनुसार कि वहां पीएम मोदी के नाम पर वोट मिलता है, लेकिन जिस सीट से और जिस जगह से पीएम खुद उम्मीदवारी अपनी भरते हो वहां पे लोगों का प्यार, लोगों का भरोसा मिलना स्वाभाविक है। ये दावा, ये दलीलें बीजेपी की रही है। हालांकि बीते कुछ सालों की अगर मैं बात करूं, 2014, 2019 या 2024, अभी तक विपक्षी खेमा ने कोई भी ऐसा चेहरा तैयार नहीं किया जो पीएम मोदी से टक्कर ले सके या उनके सामने जाकर चुनाव लड़े और ये चुनाव बहुत दिलचस्प हो जाए।
इस इकलौती सीट पे आप ये कह सकते हैं कि मुकाबला एक तरफा है।